अस्सलाम वालेकुम and welcome to another video. दोस्तों, Pakistan freelancing and IT की दुनिया में बहुत तेज़ी से तरक्की किया जा रहा है। यही वजह है कि गवर्नमेंट अब IT and freelancing sector को पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा तवज्जो दे रही है। फ्रीलांसिंग में तो Pakistan का दुनिया में चौथा नंबर है। तो आज की इस वीडियो में आप जानोगे कि एज ए Freelancer या Online earning person जो Pakistan में बैठकर सिर्फ फ्रीलांसिंग की मदद से बाहर से पैसा Pakistan में ला रहा है, वो अपने Income Tax Return 2021 किस तरह से फाइल करेगा। इस वीडियो के एंड पर मैं ये भी आपको बताऊंगा कि अगर आप एक नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी हैं और आपका काम भी सिर्फ फ्रीलांसिंग ही है और इसके अलावा आप हर महीने कुछ पैसे Pakistan अपनी फैमिली को भी भेजते हैं, तो आप इसको अपने टैक्स रिटर्न में कैसे शो करेंगे और लास्ट पे एज ए Freelancer आप अपनी wealth statement कैसे डिक्लेयर करेंगे, ये सारी चीज़ें जानोगे आप आज की इस वीडियो में। तो टैक्स रिटर्न फाइल करने से पहले आपको अपना एनटीएन बनाना पड़ता है और कुछ डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने पड़ते हैं, स्पेशली बैंक ट्रांजैक्शन के अगेंस्ट जो आपका टैक्स कट होता है, आपके टेलीफोन या मोबाइल की टैक्स स्टेटमेंट वगैरह। तो एनटीएन के हवाले से, टैक्स रिटर्न के लिए रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के हवाले से और जैज़ एंड पीटीसीएल की एनुअल टैक्स स्टेटमेंट हासिल करने के बारे में डिटेल वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। आप उनको भी लाजमी देखिए ताकि टैक्स रिटर्न फाइल करते वक्त आपको किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो अगर ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को लाजमी ऑन कर लें ताकि वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको लाजमी मिल जाए। मज़ीद ये कि अगर मेरी किसी बात की आपको समझ ना आए या आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हो तो legalversity के फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पेजेस को लाइक एंड फॉलो कर लें एंड then वहाँ पर आप डायरेक्ट बात करके अपना क्वेश्चन या इशू डिस्कस कर सकते हैं। तो चलिए tax return 2021 for freelancers file करना शुरू करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है और आपको यहाँ पे स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा होगा। जैसे ही आप इस लिंक को ओपन करेंगे आप आ जाएंगे इस डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आके आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, अपना सीएनआईसी नंबर देंगे और पासवर्ड देके जैसे ही लॉगिन का बटन दबाएंगे तो आप आ जाएंगे यहाँ इस आईआरआईएस के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आके सबसे पहले आपने ये डेक्लेरेशन के टैब पे जाना है। यहाँ से आपने ये नॉर्मल रिटर्न वाला फॉर्म ले लेना है। जैसे मैन्युफैक्चरर्स के लिए, ट्रेडर्स के लिए FBR ने एक सेपरेट क्लासिकल फॉर्म्स दे दिए हुए हैं। Freelancers के लिए अभी इस तरह का कोई फॉर्म क्रिएट नहीं हुआ, तो हमें इस नॉर्मल रिटर्न फॉर्म को यूज़ करते हुए ही अपने Freelancer की टैक्स रिटर्न सबमिट करनी होगी। मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही सिंपल और आसान तरीका बताने वाला हूँ जो बहुत ही ईजी है और आप बड़ी आसानी से इसको समझ के अपने टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हैं। तो आपने इस वीडियो को बिना स्किप किए देखना है क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होने वाली, आपको सारी चीज़ें बहुत जल्दी मालूम पड़ जाएंगी। तो जैसे ही आप यहाँ पे आ जाएंगे तो सबसे पहले आपने यहाँ पे आके पीरियड सेलेक्ट करना है। जैसे पीरियड अभी चल रहा है 2021 का, उसको लेके आपने यहाँ से सर्च करना है और यहाँ से नीचे सेलेक्ट का बटन दबाना है। आपके सामने ये फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पे आके सबसे पहले आपने ये नीचे ये जो फॉरेन सोर्सेज एंड एग्रीकल्चर का टैब है इसको ओपन कर लेना है और इसके अंदर से आपने ये फॉरेन सोर्सेज को सिलेक्ट कर लेना है। इस फॉर्म पे देखें तो ये जो लास्ट हेड है फॉरेन सैलरी Income, इसमें आपने एक पूरे साल में जितना भी आपने अपने फ्रीलांसिंग से कमाया हुआ है उसको टोटल करके उसको आपने यहाँ पे डिक्लेयर कर देना है। यहाँ पे आपको ये भी जानना चाहिए लाजमी कि हम टोटल अमाउंट जब इसमें लिख के यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं तो ये आ जाता है amount subject to normal tax में। लेकिन क्योंकि एक Freelancer की जो टोटल अर्निंग है जो बाहर से डॉलर की सूरत में Pakistan में लेके आता है वो एग्जेम्प्ट फ्रॉम Tax है, तो आपने यही टोटल अमाउंट को यहाँ से कॉपी करके या जैसे अगर आप वैसे लिखना चाहें तो वैसे भी लिख सकते हैं, यहाँ से आपने कैलकुलेट दबा देना है। तो ये देखेगा कि ये अमाउंट सब्जेक्ट नॉर्मल Tax से ख़त्म हो गई है और ये एग्जेम्प्टेड में शो हो गई है। ये इसलिए है क्योंकि जितनी भी आप बाहर से डॉलर Pakistan में मंगाते हैं एज ए Freelancer के तौर पर तो वो Tax से मुबर्रा है, वो एग्जेम्प्टेड फ्रॉम Tax है। यहाँ पे ये आपने टोटल अमाउंट डिक्लेयर करने के बाद, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको कुछ बैंक स्टेटमेंट्स लेनी पड़ती हैं, अपने Tax सर्टिफिकेट्स निकलवाने पड़ते हैं मोबाइल टेलीफोन वगैरह के, तो वो जब आपके पास होंगे उनको लेके आपने ये नेक्स्ट आ जाना है Tax चार्जेबल पे, और इसके अंदर ये हेड है यहाँ पे नीचे Adjustable taxes का, आपने यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे आके तो देखें जो ज़्यादातर रेलिवेंट होंगे आपके, मैं सिर्फ आपको वही हेड बताऊंगा, बाकी मज़ीद अगर आप ये सारा देखना चाहें तो वन बाय वन करके आप ये सारा समझ सकते हैं बड़ी आसानी के साथ। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट हेड्स है वो यहाँ पे है ये कैश विड्रा, उसके बाद है ये सर्टन बैंकिंग ट्रांजैक्शंस। यहाँ पे ये बात लाजमी याद रखिएगा कि आप जितना पैसा बाहर से मंगवाते हो वो एक बैंकिंग चैनल के थ्रू होना चाहिए ताकि आपके पास उसकी मनी ट्रेल मौजूद रहे, वो बाय हैंड या इस तरह से नहीं होना चाहिए। ये दोनों बैंक ट्रांजैक्शंस के बाद नीचे आ जाती है ये मोटर व्हीकल, यानी अगर आपको अपनी अर्निंग से कुछ परचेज़ किया है मोटरसाइकिल वगैरह उसकी पेमेंट्स आ जाएंगी। फिर नीचे ये प्राइवेट व्हीकल Tax आ जाता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल आ जाते हैं, टेलीफोन का बिल आ जाता है, सेल फोन का आ जाता है। जैसे मैंने पहले बताया था मोबाइल एंड पीटीसीएल की जो वीडियोज़ हैं आप उनकी Tax स्टेटमेंट किस तरह से हासिल कर सकते हैं, उनका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से देख सकते हो। ये सभी हेड्स जो हैं ये आपके रेलिवेंट हैं, आप इनके अगेंस्ट इनका Tax क्लेम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे फ़र्ज़ करें आपने लिखा कैश विड्रॉ फॉर बैंक पे, ये आइकन दबाएंगे आप, यहाँ पे आके आप अपना अकाउंट नंबर लिखेंगे, नीचे आप लिख देंगे सेविंग है या करंट अकाउंट है, और यहाँ से इसको ओके कर देंगे। जैसे ये अमाउंट खुल जाएगी तो आपने इस वाली लाइन में, इस वाली लाइन में अपना टोटल Tax लिखना है, क्योंकि यहाँ पे आप जितना भी Tax लिखोगे ये टोटल आपको रिफंडेबल होगा। मिसाल के तौर पर मैं कह देता हूँ जी चार सौ पचास रुपये मेरा Tax कटा था साल में, आपके हिसाब से जितना होगा वो आप करेंगे। उसके बाद ये आ जाता है सर्टन बैंकिंग ट्रांजैक्शंस। यहाँ पे देखें तो यानी आपने अपने अकाउंट से किसी और अकाउंट में ट्रांसफ़र किए हैं, one bank to other bank या सेम बैंक में अगर आपको कोई ट्रांजैक्शन पड़ी है, कोई आपने बड़ी अमाउंट ट्रांसफ़र की है तो, तो उसके लिए भी आपने ये सिंपल ये प्लस वाला आइकन दबाना है।
अपना सेम अगर एक ही अकाउंट है तो वही लिखना है, या एक से ज़्यादा अकाउंट है तो आप वो भी लिख सकते हैं और सभी अकाउंट की डिटेल्स आप यहाँ पे दे देंगे। यहाँ से इसको ओके करेंगे तो ये भी बन के आ गया। तो मिसाल के तौर पर कह देते हैं जी पैंतालीस सौ रुपये यहाँ पे भी कटा था आपका मुख्तलिफ ट्रांजैक्शन करने के बाद। इन सभी हेड्स के आगे जब आप अपना Tax जो है उसको क्लेम कर लेंगे जो आपने पूरे साल में पे किया है, उसके बाद आपने सिंपल इनको कैलकुलेट दबाना है दो दफ़ा। दो दफ़ा कैलकुलेट दबाने के बाद आपने सीधा आ जाना है इधर ये कंप्यूटेशन वाले टैब पे। यहाँ पे आके देखें तो ये आपकी टोटल अमाउंट आ रही है जो पूरे साल में आपने कमाई थी। और ये नीचे देखें तो यहाँ पे आ रहा है ये विद होल्डिंग Tax जो आपने बैंकिंग चैनल के थ्रू या जैसे भी जहाँ पे भी जो जो टैक्सेस पे किए हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। और यहाँ पे ये सबसे नीचे देखें तो जितना आपने विद होल्डिंग Tax पे किया है वो टोटल रिफंड में आ रहा है। अब आपने अपना रिफंड किस तरह से क्लेम करना है इसके ऊपर भी एक पूरी वीडियो मौजूद है जिसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, मेरे चैनल पे भी वीडियो मौजूद है। और यहाँ वीडियो की राइट साइड पर एक आई बटन आ रहा होगा, उसके ऊपर भी क्लिक करके आप वो तरीका देख सकते हैं। ये टोटल रिफंडेबल में आ रहा है, आप इसको रिफंड कर सकते हैं क्योंकि जितना भी टैक्सेस आपने पे किए थे एज ए Freelancer तौर पे वो आपको टोटल रिफंडेबल है। जब आप अपने पूरे Adjustable taxes में अपने टैक्सेस क्लेम कर लें, कंप्यूटेशन पे आके आप अपना रिफंड चेक कर लें, ये सारी कैलकुलेशंस करने के बाद अब आपने आना है अपनी wealth statement पे, जहाँ पे आप सीखेंगे कि आप एज ए Freelancer अपनी wealth statement किस तरह से डिक्लेयर कर सकते हैं। और जैसे मैंने पहले बताया था कि अगर आप नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी हैं जो बाहर बैठ कर सिर्फ फ्रीलांसिंग से पैसा कमा रहे हैं और उन पैसों में से कुछ हिस्सा आप हर महीने या हर साल या छः महीने जैसे भी आप अपने पीछे फैमिली को भेजते हैं, तो अब आप उसको अपने wealth statement में किस तरह से डिक्लेयर करेंगे। तो चलिए wealth statement पर चलते हैं। यहाँ यहाँ पे आए तो सबसे पहले आप आ जाएं नीचे रिकन्सिलेशन ऑफ नेट एसेट्स में। यहाँ पे आपके सामने ये दो हेड्स होंगे, एक तो है ये नॉर्मल Tax का और एक हेड यहाँ पे है एग्जेम्प्ट फ्रॉम Tax का। अभी आप एक Freelancer हैं तो आपकी जो टोटल Income है वो एग्जेम्प्ट फ्रॉम Tax है, तो आपकी जो टोटल Income थी नौ लाख पचास हज़ार, उसको हम यहाँ पे एग्जेम्प्ट फ्रॉम Tax के हेड में यहाँ पे डिक्लेयर कर देंगे। अभी देखें तो आपकी ये टोटल अमाउंट यहाँ पे आ गई। इसके अगेंस्ट अभी आपने अपने एक्सपेंसेस और एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को डिक्लेयर करना है। चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं एक्सपेंसेस। ये सारे एक्सपेंसेस हैं जो आपने Pakistan में रहते हुए पूरे साल में एक्सपेंस अपने किए हैं। आपके पास अगर रिकॉर्ड हो तो आप इन सभी को इनके अलग अलग हेड में यहाँ पे एक्सप्लेन करें। अगर आपको अलग अलग हेड नहीं याद है और एक लमसम अमाउंट याद है तो सिंपल आप इसको यहाँ पे इसमें डिक्लेयर कर सकते हैं। मैं कह देता हूँ जी मेरा चार लाख चालीस हज़ार का पूरे साल का ख़र्चा हुआ, जितना मैं यहाँ पे किया तो ये देखेंगे टोटल पर्सनल एक्सपेंसेस में आ गया। नेक्स्ट हम चलते हैं अभी एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ पे। एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ में आपको काफ़ी सारे हेड मिल जाते हैं, जिसमें एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी है, यानी आपके पास है तो आप इसमें डिक्लेयर कर दें। करना क्या होगा, यहाँ पे आकर ये आपने प्लस वाला आइकन दबाना है, यहाँ पे आपने ऊपर उसका एड्रेस देना है, नीचे यहाँ पे बताना है वो कितने स्क्वायर यार्ड है, कितने मरले हैं। वो लिखने के बाद जैसे आप ओके करेंगे तो इस तरह की एक फील्ड बन के आ जाएगी, उसमें आप उसकी टोटल अमाउंट लिख दीजिएगा। फिर इसके बाद अगर आपका कोई बिज़नेस भी है Pakistan में जो आप फ्रीलांसिंग के अलावा करते हैं, लेकिन यहाँ पे ये भी सूरत होगी, जो बिज़नेस अगर आप यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे तो आपको यहाँ पे इस बिज़नेस वाले टैब में अपने बिज़नेस की पूरी डिटेल, जैसे मेरी पिछली वीडियोस में था जो मैंने बिज़नेस के रिलेटेड आपको बताई है, उसको फॉलो करते हुए आप अपना यहाँ पे बिज़नेस भी डिक्लेयर करेंगे और एज ए Freelancer आप इस वीडियो को फॉलो करके ये भी डिक्लेयर करेंगे। लेकिन इसमें ये होगा कि आपकी जो अमाउंट एज ए Freelancer होगी सिर्फ वो एग्जेम्प्ट फ्रॉम Tax होगी, जो बिज़नेस के अगेंस्ट आप करेंगे वो एग्जेम्प्ट फ्रॉम Tax नहीं होगी। यहाँ पे देखें तो यहाँ पे नेक्स्ट ऐड आ जाता है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट का आपने कुछ बॉन्ड रखे हुए हैं तो वो आ जाएगा। सिंपली आपने इनके सामने ये प्लस वाले आइकन को दबा के अपना बैंक अकाउंट नंबर देना है और उसके अगेंस्ट आपके पास कितने रुपए के बॉन्ड्स हैं वो आप यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे। फिर यहाँ पे मोटर व्हीकल कोई आपने रखी हुई है, नॉन बिजनेस है, तो उसको वैल्यू आप यहाँ पे डिक्लेयर करोगे। कोई प्रीशियस पोजेशन यानी कोई गोल्ड सोना आपके पास मौजूद है तो वो ये आइकन प्लस आइकन दबा के यहाँ पे उसका नेचर लिखेंगे, गोल्ड है सिल्वर है, नीचे वो कितने ग्राम है वो लिख के उसकी वैल्यू आप यहाँ पे डिक्लेयर कर देंगे। फिर नीचे आ जाता है ये हाउस होल्ड इफेक्ट आ जाते हैं। हाउस होल्ड इफेक्ट होते हैं घर पे कोई कीमती चीज़ें हैं आपके पास है, घर पे इस्तेमाल होने वाली चीज़ें हैं जिनकी कुछ वैल्यू होती है तो उसको आप यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं कह देता हूँ जी कि मेरे पास एक लाख रुपए की ये चीज़ें पड़ी हैं। फिर नेक्स्ट आ जाता है पर्सनल आइटम। पर्सनल आइटम में ज़्यादातर लोग तो अपना इक्विपमेंट लिख देते हैं, यानी कि मोबाइल, लैपटॉप, इस तरह की कीमती चीज़ें जो होती हैं वो इस पर्सनल आइटम में वो डिक्लेयर कर देते हैं। मैं कह देता हूँ जी मेरे पास एक लाख सत्तर हज़ार की पर्सनल आइटम्स पड़ी हैं। उसके बाद नीचे आ जाता है कैश इन हैंड, यानी आपके पास अभी बैंक में पैसे पड़े हुए हैं मज़ीद, आप जिसको आप कैश इन हैंड शो कर सकते हो या आपके घर में पड़े हुए हैं, तो वो जितने भी अमाउंट होगी उसको आप यहाँ पे डिक्लेयर कर देंगे as a cash in hand. मैं कह देता हूँ मेरे पास तीन लाख नब्बे हज़ार का कैश इन हैंड है। ये करने के बाद मैं इसको कैलकुलेट कर देता हूँ। तो अभी देखिए तो मैंने अपने एसेट्स यहाँ पे डिक्लेयर कर दिए हैं। अभी चलते हैं दोबारा रिकन्सिलेशन ऑफ नेट एसेट्स पे। यहाँ पे आके देखें तो ये डेढ़ लाख रुपये आपके पास प्लस में आ रहा है और ये ऊपर देखें तो आपके पास नेट एसेट्स प्रीवियस ईयर का खाना खाली नज़र आ रहा है। यानी जब आप अपनी कैलकुलेशंस को नौ लाख पचास हज़ार के against expenses and assets declare करेंगे बिल्कुल प्रॉपरली जमा नफ़ी करने के बाद, तो फिर आपके पास यहाँ पे जो अमाउंट बचेगी इसको आप यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे डिक्लेयर कर दें प्रीवियस ईयर के लिए। तो जैसे ही आप कैलकुलेट करेंगे आपकी जो Tax स्टेटमेंट है वो रिकनसाइल हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी कैलकुलेशंस ऊपर नीचे आती हैं और यहाँ पे वैल्यू जो है वो कभी माइनस में आती है कभी प्लस में आती है, तो फिर आपको अपने expenses and assets and liabilities में कैलकुलेशंस को जमा नफ़ी करके इसको रिकनसाइल करना पड़ेगा। और बेटर यही होगा कि अगर यहाँ पे आप शुरू में लिख दें, मैंने तो अभी आपको समझाने के लिए यहाँ पे एंड पे लिखा ना, अगर आप शुरू पे यहाँ पे लिख दें भी आपके पिछले साल में कितने एसेट्स थे, अगर आप पहली दफ़ा tax return file कर रहे हैं तो, तो वो लिख दें, तो उसके बाद अपनी कैलकुलेशन करें, आपकी wealth statement जो है वो बिल्कुल रिकनसाइल हो जाएगी। एक और बात यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट, अगर आपने पिछले साल अपनी tax return as a freelancer file की थी तो इस साल जैसे ही आप आएंगे तो आते साथ आपने ये इंपोर्ट प्रीवियस रिटर्न का बटन दबाना है, तो आपकी ये wealth statement के अगेंस्ट जितने भी आपके पिछले साल की वैल्यूज़ थे वो यहाँ पे इंपोर्ट होके आ जाएंगी इन सभी हेड्स में, ये एसेट्स में भी और आपके रिकनसाइल में भी। उनको आपने अपने करंट ईयर्स के साथ अब जस्ट रिप्लेस करना होगा।
और नई वैल्यूज़ इस साल की जो होगी वो आप अपने फॉरेन सोर्सेज में जितना भी आप एक साल में कमाओगे वहाँ पे जाके आप डिक्लेयर करोगे। तो दोस्तों जैसे ही आपकी ये wealth statement अच्छी तरह से रिकनसाइल हो जाएगी तो नेक्स्ट आपने आ जाना है इस एट्रीब्यूट के टैब पे। यहाँ पे आके अगर तो आप एक नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी हैं तो आपने इस रेजिडेंट स्टेटस के आगे इस वाले आइकॉन को क्लिक करके आपने नॉन रेजिडेंट सेलेक्ट करना है। अगर आप Pakistan में बैठ कर फ्रीलांसिंग कर रहे हैं तो आप रेजिडेंट सेलेक्ट कर लें। ये सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट आपने आ जाना है वेरिफिकेशन के टैब पे। यहाँ पे आके आपने यहाँ पे अपनी वेरिफिकेशन पिन एंटर करनी है और एक दफ़ा इसको सेव कर लेना है और उसके बाद इसको सबमिट कर देना है। तो दोस्तों मैंने कोशिश की है कि इस वीडियो में आपको as a freelancer tax return file करने का एक ईजी सा वे बता दूं। I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर किसी चीज़ की समझ ना आई हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में या हमारे सोशल मीडिया पेजेस पे आप हमें लाइक एंड फॉलो करके वहाँ आके हमसे बात करके आप अपना इशू डिस्कस कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।